नमस्कार, आप देख रहे हैं Mradubhashi News पर धर्म की बात Mradubhashi के साथ। और आज हम मिलेंगे महामंडलेश्वर श्री दादू महाराज से और सुनेंगे उनके श्रीमुख से शनि देव की महिमा और जीवन में शनि देव के प्रभाव। तो आइए महामंडलेश्वर श्री दादू महाराज के चरणों में शीश नवाते हैं और उनके अमृत वचनों से जीवन को सुगम बनाते हैं।
जय शनिदेव। पिछले वीडियो में आप सब लोगों की बहुत अच्छी प्रतिक्रियाएं प्राप्त हुई और बहुत सारे ने हमें संदेश भेजे कि कृपया ऐसे ही छोटी छोटी उपाय, टोटके, स्त्रोत, मंत्र आप हमें बताएं, क्योंकि कलयुग के अंदर लोगों के पास बहुत सारी सुविधाएं तो हैं, लेकिन उनके पास समय का अभाव रहता है। घंटों पूजा नहीं कर सकते, ज्यादा मंदिर के नियम वह पाल नहीं सकते, बहुत देर तक मंत्र जाप भी नहीं कर सकते हैं। ऐसे सभी लोग जो सुबह जल्दी उठकर भागते रहते हैं और देर रात तक घर आते हैं, ऐसे ही तो जीवन नैया हम लोगों की चलने लग गई है। तो इसके बीच में ऐसे छोटे छोटे स्रोत, मंत्र, उपाय, टोटके हमारे लिए बहुत कारगर होते हैं और कलयुग में विशेष रूप से प्रभावशाली होते हैं। आज हम बात करेंगे शनि भार्या स्त्रोत की। एक बहुत ही सरल स्त्रोत आप लोगों के सम्मुख आज बताने वाला हूं मैं। आप लोगों ने बहुत सारी जगह पढ़ा होगा, आप लोगों को जानकारी में होगा कि शनिदेव की पत्नी ने शनिदेव से वरदान लिया है कि जो भी इस स्त्रोत का पाठ पढ़ेगा उसे शनिदेव की पीड़ा कभी भी नहीं सताएगी, हमेशा उस पर शनिदेव की कृपा बनी रहेगी, बरसती रहेगी। तो शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही आसान है शनि भार्या स्त्रोत। हमें इसको किस प्रकार से पढ़ना है, हमें इसका किस प्रकार से जाप करना है, इसका क्या समय है, किस दिन करना है, इन सब बातों के, इन सब प्रश्नों के उत्तर भी आज हम आपको जरूर देंगे।
पहले तो इसके जो नियम हैं वह मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। आप जब भी शनि भार्या स्तोत्र का पाठ पढ़ें उसके पहले प्रयास करें कि आप शरीर से पवित्र हो, आप स्नान आदि और दैनिक नित्य कर्म से निवृत्त हो चुके हैं, साफ वस्त्र पहने। यदि आपके पूजन स्थल पर, कार्यालय में या घर पर शनिदेव की कोई प्रतिमा या शनिदेव का कोई चित्र हो तो उसके सम्मुख बैठकर यदि हम इस स्तोत्र का पाठ पढ़ते हैं, बहुत ही छोटा सा पाठ है, मुश्किल से 2 मिनट भी नहीं लगते इस स्तोत्र का पाठ पढ़ने के लिए। यदि आप शनिदेव के चित्र के सम्मुख इस पाठ को करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। प्रयास करें कि जहां पर भी शनिदेव की चित्र या प्रतिमा आपने रखी है उसके सम्मुख एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं, उसके ही पास में एक अगरबत्ती भी जलाएं, धूप बत्ती का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। यह स्तोत्र का पाठ यदि आपके घर में चित्र या प्रतिमा नहीं है तो आप अपने नजदीक के शनि मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। दूसरा, इसे कब पढ़ना चाहिए? शनि भार्या स्तोत्र को पढ़ने के लिए सबसे उपयुक्त जो समय है वह है सूर्योदय से पूर्व या फिर सूर्यास्त के पश्चात। अर्थात जब शनिदेव की उपस्थिति रहती है और सूर्यदेव की उपस्थिति नहीं रहती, उस समय यदि हम शनि भार्या स्तोत्र का पाठ पढ़ते हैं तो वह बहुत ही लाभकारी होता है। अच्छा, अगली बात, अगला प्रश्न कि इसे कौन से वार को पढ़ना चाहिए, कौन सी तारीख को पढ़ना चाहिए? इसका कोई भी निश्चित नियम नहीं है। आप प्रयास करें कि शनिवार शनिवार तो जरूर पढ़ें। आप प्रयास करें कि अपने जन्म दिवस के वार को तो जरूर पढ़ें। आप प्रयास करें 17 तारीख को पढ़ें, 8 तारीख को पढ़ें, 26 तारीख को तो जरूर पढ़ें। जब शनि का अंक 8 आता है उस समय तो जरूर इस स्तोत्र का पाठ पढ़ें। और जब आप बहुत ज्यादा पीड़ा महसूस कर रहे हो, बहुत ज्यादा कष्ट महसूस कर रहे हो, बहुत ज्यादा अपने आप को रोगों से ग्रस्त महसूस कर रहे हो, तो इस स्तोत्र का पाठ शांति से जरूर करें, आपको अवश्य लाभ होगा। एक प्रश्न और था कि इस स्तोत्र को कितनी बार पढ़ना चाहिए। इस स्तोत्र का पाठ आप एक बार अथवा 11 बार या फिर 21 बार, नहीं तो 51 बार या फिर 108 बार आप करें। ज्यादा लाभ के लिए इससे ज्यादा संख्या में भी इस स्तोत्र का पाठ आप कर सकते हैं, जिससे आपको इसकी जल्दी से जल्दी परिणाम शुभ प्राप्त होने लगेंगे। अब इस स्तोत्र का पाठ हम आपके सामने पढ़ते हैं, आप शांति से इसे सुनिए और दूसरी बार जब हम इसका उच्चारण करें तो आप भी धीरे धीरे इसके साथ में उच्चारण करें, जिससे आपको यह स्त्रोत याद हो जाए। इसे शनि भार्या स्त्रोत कहा जाता है। अब आप तैयार हो जाएं। ध्वजिनी धामिनी येव कंकाली कलह प्रिया कंटकी कलह जा या तुरंगी महिषी अजा शनि नामानी पत्नी नाम एतानी सह जपनुमात दुखानी नाशे नित्यम सौभाग्य में धते सुखम इति श्री शनि भार्या धूमावती स्तोत्रम संपूर्णम। बस देखा कितना छोटा सा स्त्रोत है। इस स्त्रोत को आपको ज्यादा से ज्यादा संख्या में प्राप्त करके पढ़ के आप इसको ज्यादा से ज्यादा संख्या में लिखकर भी शनि मंदिर में जाकर छोड़ सकते हैं, जिससे आपकी जो शनि की पीड़ा है वह दूर होगी। फिर एक बार से मैं आपके लिए इसका उच्चारण करता हूं, आप धीरे धीरे शांति से वापस से इसके साथ उच्चारण करके इस स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। ध्वजिनी धामिनी येव कंकाली कलह प्रिया कंटकी कलह जाया तुरंगी महिषी अजा शनि नामानि पत्नी नाम एतानि सह जपनुमात दुखानी नाशे नित्यम सौभाग्य में धते सुखम इति श्री शनि भार्या धूमावती स्तोत्रम संपूर्णम। जय शनिदेव।
शनिदेव की कृपा और उनकी महिमा आप पर हमेशा बनी रहे। हम सभी को श्री दादू महाराज ने जीवन को सुखी संपन्न बनाने का मार्ग बताया और शनि महिमा से अमृत वर्षा की। यदि आपके जीवन में कोई बाधा है, कोई समस्या है या कोई रुकावट है तो आप श्री दादू महाराज की सानिध्य ले सकते हैं। Mradubhashi News आपकी सेवा में हमेशा तत्पर है।
आप अपने सवाल और सुझाव हम तक पहुंचा सकते हैं। अगली बार हम फिर मिलेंगे महामंडलेश्वर श्री दादू महाराज के अमृत वचनों के साथ। देखते रहिए Mradubhashi News.
ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।